हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करते हैं आप सभी मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे से चल रही होगी। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class twelfth biology NCERT chapter eight हमारा चल रहा है मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव। आज की इस वीडियो में यहाँ पे हम तीन से चार ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं, लेकिन ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं। तो पहला हमारा आज का क्वेश्चन है जैविक ऑक्सीजन मांग यानी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड या बीओडी, ये क्या होती है? सबसे पहला क्वेश्चन तो इसी के ऊपर हम देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन हमारा रहेगा बीटी क्या होती है और यह किस प्रकार के कीटों के प्रति प्रतिरोधकता को उत्पन्न करता है। इसके पश्चात हम देखेंगे खाद्य व जैव उर्वरक में अंतर। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे हम तीन से चार ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए बात करते हैं सबसे पहले जैविक ऑक्सीजन मांग यानी कि बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, जिसको कि हम कहते हैं बीओडी। तो बीओडी का मतलब होता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। जैसा कि नाम से ही है कि जैविक ऑक्सीजन मांग मतलब ऑक्सीजन की आवश्यकता के लिए ऑक्सीजन की मांग या उपस्थिति। समझिए यहां पे थोड़ा सा आप, जैविक ऑक्सीजन मांग जो होती है यह एक विशिष्ट समय अवधि पर किसी निश्चित तापमान पर दिए गए पानी के नमूने में कार्बनिक पदार्थों को तोड़ने के लिए वायवीय जैविक जीवों द्वारा ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। कुल मिलाकर के कोई भी कार्बनिक पदार्थ यदि है तो उस कार्बनिक पदार्थों को तोड़ने के लिए जैविक जीवों द्वारा जो ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है एक निश्चित समय अवधि पर और एक निश्चित तापमान पर। तो कुल मिलाकर के आपको यहां पे अपनी भाषा में यह समझना है कि मान लीजिए आपके पास कोई भी कार्बनिक पदार्थ है यानी कि कोई भी ऑर्गेनिक मटेरियल्स है, अब उसको ऑर्गेनिक मटेरियल्स को तोड़ना है एक निश्चित समय अवधि पर और एक निश्चित तापमान पर। उसको तोड़ने के लिए जितने, जितनी मात्रा में ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी उस आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा को ही हम कहते हैं जैविक ऑक्सीजन मांग। कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए कोई भी कार्बनिक पदार्थ है, उस कार्बनिक पदार्थ को तोड़ना है तो उस कार्बनिक पदार्थ को एक निश्चित तापमान पर तथा एक विशिष्ट समय अवधि पर तोड़ने के लिए हमको जो ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है यानी जो ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है उसी को हम कहते हैं जैविक ऑक्सीजन मांग। तो आपको जैविक ऑक्सीजन मांग की एक नॉर्मल सी डेफिनेशन समझ में आ गई होगी कि कोई भी कार्बनिक पदार्थ है उसको एक विशिष्ट समय अवधि पर और एक विशिष्ट समय अवधि पर, उसके अलावा एक विशिष्ट समय अवधि पर व तापमान पर, मतलब एक निश्चित समय पर और एक विशिष्ट ताप पर किसी भी कार्बनिक पदार्थ को तोड़ने के लिए जो ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है हमें, उसी को ही हम कहते हैं जैविक ऑक्सीजन मांग या बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड।
अब इसके बाद आप थोड़ा सा यहां पे देखिए, जीवाणु जैसे कि सूक्ष्म जीव हो गए, ये कार्बनिक कचरे को विघटित करने के लिए जिम्मेदार हैं। कहने का मतलब यह है कि जैसे फॉर एग्जांपल यहां पे एक एग्जांपल दिया गया, जैसे मान लीजिए बैक्टीरिया है, तो बैक्टीरिया क्या होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं। तो ये क्या करते हैं, कार्बनिक कचरे को विघटित करने वाले प्रमुख कारक होते हैं। यानी कि यदि कार्बनिक कचरों को विघटित करने वाले जो कारक हैं उनमें से जीवाणु जो है प्रमुख रूप से कारक है, क्योंकि ये प्रमुख रूप से कार्बनिक पदार्थों को विघटित कर देता है सरल कार्बनिक पदार्थों में। तो अब आप यहां पे देखेंगे कि जब कार्बनिक पदार्थ जैसे सूक्ष्म जीव, यहां पे आप समझिए कि जैसे कोई भी मृत पौधे हो गए, उसके अलावा जो घास की कतरन होती है, जो घास सड़, जो घास जो होती है सड़ जाती है जब, उससे हम घास की कतरन कहेंगे। इसके अलावा जो खाद्य होता है या सीवेज का जो पानी होता है, उस पे यदि कोई भी बैक्टीरिया उपस्थित हैं तो ये क्या करते हैं कि कार्बनिक पदार्थों को विघटित करने की प्रक्रिया शुरू कर देते हैं। तो जैसे ही बैक्टीरिया इस कचरे को तोड़ने की प्रक्रिया शुरू करते हैं, तब ऐसा होता है कि जो ऑक्सीजन की अधिकांश भाग होते हैं, यानी कि अधिकांश मात्रा होती है, ये एरोबिक जीवाणुओं के द्वारा ग्रहण कर ली जाती है और इसे ही हम जैविक ऑक्सीजन मांग कहते हैं। कहने का मतलब यह है कि कई सारे सूक्ष्म जीव जैसे आपका बैक्टीरिया हो गया, इस प्रकार कई सारे सूक्ष्म जीव मिल करके ये क्या करते हैं, कार्बनिक पदार्थों को तोड़ने का काम करते हैं एक विशिष्ट समयावधि पर तथा एक विशिष्ट तापमान पर। और ये कार्बनिक कचरे जो होते हैं इनको सरल कचरे में विघटित करने के लिए प्रमुख रूप से जिम्मेदार होते हैं। अब कार्बनिक पदार्थ कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे मृत पौधे जो होते हैं वो मृत पौधे की जो घासें होती है या इसके अलावा मृत पौधे की जो पत्तियां होती है, ये सब सड़ करके क्या बनाती हैं, खाद्य बनाती हैं। इसके अलावा जो सीवेज का पानी है उसमें कार्बनिक पदार्थ जो उपस्थित होता है, घास की जो कतरन होती है उसमें भी कार्बनिक पदार्थों की मात्रा उपस्थित होती है। तो कार्बनिक पदार्थों की मात्रा को ये जीवाणु वगैरह क्या करते हैं, विघटित करने की प्रक्रिया शुरू कर देते हैं। और जब ये विघटित करते हैं एक विशिष्ट समय अवधि पर तथा एक निश्चित तापमान पर, तो इसको नष्ट करने के लिए, यानी ये जो कार्बनिक पदार्थ हैं इनको तोड़ने के लिए जो ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है उसे ही हम कहते हैं जैविक ऑक्सीजन मांग। तो ये आपको क्वेश्चन याद रखना है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। इसके अलावा जो दूसरा प्रश्न है आज का वो ये है कि बीटी क्या है और किस प्रकार के कीटों के प्रति प्रतिरोधकता उत्पन्न करता है, समझाइए। तो ये हमारा दूसरा प्रश्न है कि जो बीटी होता है ये किस प्रकार का बीटी है क्या और किस प्रकार से ये कीटों के अंदर प्रतिरोधकता उत्पन्न करता है। तो सबसे पहले यहां पे समझिए कि यह जीवाणु जो है बैसिलस थुरिंजिएंसिस द्वारा उत्पन्न विष है। तो यानी एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि ये एक जीवाणु होता है बीटी जो है, और बीटी जो है यह बैसिलस थुरिंजिएंसिस द्वारा उत्पन्न विष है। तो यह जीवाणु बैसिलस थुरिंजिएंसिस द्वारा उत्पन्न एक विष होता है, यानी एक प्रकार का पॉइजन या जहर का कार्य करता है जो कि जीवाणु बैसिलस थुरिंजिएंसिस के द्वारा उत्पन्न होता है। यानी एक जीवाणु जिसका नाम है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, इसके द्वारा उत्पन्न होने वाला विष होता है वीटी।
जो कि कुछ कीटों की आंत में पहुँचने के बाद सक्रिय रूप में परिवर्तित हो जाता है। तो ये देखिए, पहले तो निष्क्रिय अवस्था में होता है और जैसे ही ये बीटी कहाँ पहुँचता है, कीटों की आंत में यानी कि इंटेस्टाइन में, ये वैसे ही तुरंत एक्टिव हो जाता है, यानी कि सक्रिय मोड पर आ जाता है। तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो होता है यह एक प्रकार का बैक्टीरिया होता है और इसके द्वारा उत्पन्न होने वाला विष, पॉइजन या जहर होता है बीटी। और बीटी क्या करता है कि जो आंत होती है कीटों की, उस आंत पर जाकर के चिपक जाते हैं और आंतों पर पहुँच, पहुँचने के पश्चात ये बीटी क्या करते हैं, सक्रिय रूप से परिवर्तित हो जाते हैं, यानी पहले ये एक्टिव अवस्था में नहीं रहते हैं और जैसे ही कीटों की आंतों में पहुँच जाते हैं वैसे ही ये एक्टिव अवस्था में आ जाते हैं, यानी कि सक्रिय रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में होता क्या है कि कीटों की जो आंत होती है उन आंतों को यह क्षतिग्रस्त करके कीटों को खत्म कर देता है। कहने का मतलब यह है कि यह बीटी जब कीटों की आंत में पहुँच जाता है तो कीटों की आंत में पहुँच करके यह सक्रिय हो जाता है और कीटों की आंत को नष्ट कर देता है। इस प्रकार से कीटों को भी यह पूरी तरह से खत्म कर देता है। अतः इसका उपयोग हम बायोटेक्नोलॉजी यानी कि जैव तकनीकी में कीट प्रतिरोधी फसलें विकसित करने में करते हैं। तो आप इसके बाद पढ़ेंगे चैप्टर नाइन में बायोटेक्नोलॉजी यानी कि जैव तकनीकी। तो जैव तकनीकी में कई प्रकार से देखेंगे आप कि कीट प्रतिरोधी किस्म की फसलों को डेवलप या विकसित किया जाता है। तो उनमें से ये बीटी जो है एक ऐसा विषय है जिसका उपयोग हम कीट प्रतिरोधी फसलों को विकसित करने के लिए जैव तकनीकी में करते हैं। तो बीटी एक प्रकार का विष या पॉइजन या जहर होता है जो कि बैसिलस थुरिंजिएंसिस नामक जीवाणु के द्वारा उत्पन्न होता है, जो कि कुछ कीटों की आंत में पाए जाते हैं और कीटों की आंत में ये पहुँचने के पश्चात सक्रिय हो जाते हैं और सक्रिय होने के पश्चात ये कीटों की आंतों को क्षतिग्रस्त कर देते हैं और कीटों को खत्म कर देते हैं। इस कारण से ही इसका उपयोग हम किसमें करते हैं, कीट प्रतिरोधी फसलों को विकसित करने में करते हैं। तो ये दूसरा क्वेश्चन भी उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम देखते हैं खाद्य व जैव उर्वरक में अंतर। तो देखिए काफी इंपॉर्टेंट डिफरेंस है, दो से तीन डिफरेंस अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं खाद्य की। तो खाद्य में जब हम बात करते हैं तो देखिए कोई भी कार्बनिक पदार्थ है, कार्बनिक पदार्थ की मात्रा जो है अधिक होती है किसके अंदर, खाद्य के अंदर। नॉर्मली आप देखेंगे कि घरों में आप जैसे बनाते हैं कई प्रकार के खाद्य को तैयार करते हैं, नॉर्मली खाद्य जो आप गोबर गैस से तैयार करते हैं तो जो खाद्य होती है इसमें कार्बनिक पदार्थों की मात्रा बहुत अधिक होती है। इसीलिए यह भी माना जाता है कि ये कार्बनिक, ये कार्बनिक जो खाद्य होती है, जो घरों में बनने वाली खाद्य होती है, स्पेशली जो गोबरों वगैरह से तैयार की जाती है, ये काफी यूजफुल होती है। तो खाद्य में आप देखेंगे, खाद्य में पहला डिफरेंस तो ये है कि खाद्य में कार्बनिक पदार्थों की मात्रा क्या होती है, बहुत अधिक मात्रा में होती है, यानी कार्बनिक पदार्थों की मात्रा ही खाद्य में ज्यादा होती है। वहीं जैव उर्वरक की मात्रा की यदि हम बात करते हैं जैव उर्वरक की, तो ये उर्वरक बेसिकली नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम प्रदान करते हैं। यानी फसलों को स्पेशली यदि हम बात करते हैं जैव उर्वरक की, तो इसके अंतर्गत नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम, ये तीनों प्रकार के तत्व इनमें ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं जैव उर्वरक में। और ये स्पेशली फसलों को यही तीनों के तीनों प्रमुख रूप से जो पार्ट या तत्व आप इनको कह सकते हैं, ये प्रदान करते हैं। यानी जैव उर्वरक जो होते हैं ये नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम प्रदान करते हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा कि जैव उर्वरक बेसिकली आप देखेंगे रासायनिक खाद्य के अंतर्गत, जैसे आप देखेंगे यूरिया, डीएपी वगैरह, ये सब भी जैव उर्वरक के अंतर्गत ही आते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं कि इनका मा-, ज्यादा मात्रा में आजकल उपयोग भी हो रहा है। तो इनमें ज्यादा मात्रा में किसकी होती है? नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम आदि इसी प्रकार के तत्वों की इनमें क्या होती है? अधिकता होती है। अब आप इसके मध्य दूसरा डिफरेंस देखेंगे कि जो खाद्य होता है, खाद्य को स्पेशली यदि हम बात करें कि कहां से तैयार करते हैं, तो खाद्य को हम जंतुओं के अपशिष्ट से तैयार करते हैं तथा पौधे के मृत भागों के अपघटन से तैयार किया जाता है। देखिए, खाद्य को तैयार करने की सिंपल सी प्रोसेस है, कोई भी अपशिष्ट कचरा या अपशिष्ट पदार्थ जो बचा है उसको, इसके अलावा पौधे के जो मृत भाग है, मान लीजिए पौधे से पत्तियां ही गिर करके सड़ गई, तो ये सभी मिल करके किसका निर्माण कर देते हैं? खाद्य का निर्माण कर देते हैं। इसके अलावा जैव उर्वरक की यदि हम बात करते हैं तो इसे व्यावसायिक रूप से हम रासायनिक पदार्थों से बनाते हैं। कई प्रकार के आपस में कई केमिकल के संयोजन से या कई प्रकार के केमिकल आपस में मिलकर के जैव उर्वरक का निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है कि जैव उर्वरक का निर्माण जो है रासायनिक पदार्थों के द्वारा होता है। तो रासायनिक पदार्थों के मिलने से जैव उर्वरक का निर्माण होता है। इसके अलावा तीसरा और आखिरी डिफरेंस आपको समझना है कि ये मृदा की उर्वरता को प्रभावित नहीं करते हैं। यदि अधिक मात्रा में भी बारीक हो गया है, यदि आपकी देसी खाद जो है अधिक मात्रा में भी हो जाती है, तो इससे मृदा को कोई भी क्षतिग्रस्त या नुकसान नहीं होता है, बल्कि उसकी उपजाऊ शक्ति में ही वृद्धि होती है। लेकिन यदि जैव उर्वरक की हम बात करते हैं तो जैव उर्वरक को यदि हम ज्यादा देर तक या ज्यादा मात्रा में यदि इसको हम क्या करेंगे, यदि छिड़काव कर देते हैं किसी भी प्रकार से खेतों में, तो भूमि की उर्वरता भी धीरे-धीरे क्या होने लग जाती है, कम होने लग जाती है। तो कार्बनिक पदार्थों में आप देखेंगे इनकी मात्रा यदि हम खाद्य का यूज करते हैं तो उपजाऊ शक्ति बनी रहती है, लेकिन यदि जैव उर्वरक का हम उपयोग ज्यादा से ज्यादा करते हैं तो इससे मृदा की उर्वरता में भी क्या आती है, कमी आती है। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है कि जैव उर्वरक जो होते हैं ये मृदा की उर्वरता को भी प्रभावित करते हैं। इसके अलावा एक आखिरी क्वेश्चन आपको देखना है कि बोतल में बंद जो गंगा जल होता है इसको यदि हम अधिक समय तक रख देते हैं बंद बोतल में ही, तब पर भी यह नहीं सड़ता है, क्यों? इसका आपको रीजन देखना है। तो बोतल के अंदर आप देखे होंगे कि जो गंगा नदी का जल होता है इसको लंबे समय तक रखा जाता है गंगा जल को, फिर भी ये नहीं सड़ता है, क्यों? तो इसका रीजन आपको सिंपल सा बताना है कि गंगा का जो जल है यह बरसों से मृत एवं अन्य उत्सर्जी पदार्थों का विसर्जन किया जाता है। सभी को पता है आप लोगों को कि गंगा नदी जो है, हालांकि आप देखेंगे कि गंगा नदी यदि आप बात करते हैं तो सबसे प्रदूषित नदी भी मानी जाती है। सबसे देखिए पवित्र नदी तो गंगा नदी मानी ही जाती है, लेकिन आप यदि प्रदूषण के मामले में बात करेंगे तो सबसे अधिक अपवित्र नदी भी गंगा नदी या सबसे अधिक प्रदूषित नदी भी, सबसे अधिक पवित्र नदी तो गंगा नदी मानी ही जाती है, लेकिन सबसे अधिक प्रदूषित नदी भी आपको याद रखना है कि गंगा नदी को ही माना जाता है, क्योंकि वर्षों से आप देख रहे हैं कि लोगों की धारणा है कि गंगा में गंगा में कई प्रकार से अस्थियाँ विसर्जित करने से क्या होता है कि वहाँ पर, वहाँ पे मोक्ष मिलता है या कुछ भी आप मान सकते हैं। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि इसी धारणा को लेकर के लोग लगातार वहाँ पे अस्थि विसर्जित करते हैं। इसके अलावा मृत शरीरों को भी प्रवाहित कर देते हैं ज्यादातर मात्रा में, जिसके कारण क्या होता है कि गंगा नदी प्रदूषित भी हो रही है। फिर भी आप देखेंगे कि इसके अंदर एक ऐसा पदार्थ पाया जाता है बैक्टीरियोफेजेज नामक जो वायरस हो, जो बैक्टीरिया होता है, आप पाएँगे कि बैक्टीरियोफेजेज नामक एक प्रकार का जीवाणु भोजी या वायरस होता है जो कि क्या करता है, ये सड़ने से बचाता है किसी प्रकार से गंगा नदी के जल को। तो इसमें बैक्टीरियोफेज पाया जाता है। बैक्टीरियोफेज की उपस्थिति के कारण ही गंगा नदी का जो जल है वो बंद बोतल में रख करके रखने पर भी, ज्यादा समय तक रखने पर भी नहीं सड़ता है। तो कुल मिलाकर के आपको ध्यान में रखना है कि गंगा नदी का जो जल होता है ये लंबे समय तक रखा जा सकता है बंद बोतल में भर करके। क्यों? क्योंकि इसमें बैक्टीरियोफेजेस नामक एक प्रकार का जीवाणु उपस्थित होता है जो कि पानी को सड़ने से बचाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपने देखा चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट जरूर कीजिए, साथ ही साथ दोस्तों के बीच ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल पे आप यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।